नमस्कार दोस्तों मैं हरिंदर बढ़िया आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल टेक्नोफन में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए अपकमिंग स्मार्टफॉन के बारे में उसके कुछ लिक्स हमारे सामने आए हैं कौन सा फोन है क्या उसकी प्राइज होगी क्या उसके स्पैसिफिकेशन रहेंगे उनके बारे में बात करेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता जो इस स्मार प्रसेसर योजघ किया जा रहा है वह मीडिया तक की तरफ चीटी talkin प्लस जो है वो प्रोसेसर इसके अंदर यूज किया जा रहा है इसके अंदर ये 5G सपोर्ट करेगा इसके अलावा जो है इसकी बैटरी जो है वो थोड़ी और बड़ी होने वाली है यानि तक्रीबन लगबग हो सकता है कि हमें 5000 mh की बैटरी इसके अंदर देखने को मिले इस इसका जो बेश वेरियंट है वो 6GB, 128GB के साथ हमें देखने को मिल सकता है वैसे इसके अंदर जो है 8GB RAM और 256GB स्टोरेज वेरियंट भी हमें देखने को मिले जा है यदि बात करें इसकी डिस्प्ले के तो इसकी जो डिस्प्ले का रेजिलेशन होने वाला है वो रहेगा 144 हट और यदि रिफ्रेश रेट के साथ हमें मिलने वाली है और यदि इसकी डिस्प्ले साइज की बात करें तो इसके अंदर जो हमें 6.67 इंच की डिस्प्ले साइज हमें देखने को मिल सकती है विद्दे सिंगल पंच होल कैमरा इसके अंदर हमें देखने को मिलेगा फ्रेंड म मिल सकता है और साथी में इसके अंदर जो है USB Type-C charging port हमें देखने को मिलेगा 3.5 mm audio jack भी हमें इसके अंदर देखने को मिल सकता है इसके अलावे बात करें इस प्रोसेसर के तो प्रोसेसर जो है वो बड़े ही कंपान का प्रोसेसर यूज किया गया है इसके अंदर ये जो है snapdragon 865 प्रोसेसर को एक बहुत अच्छा रिप्लेस्मेंट थाबित हो सकता है वैसे ये फोन 19 मई को launch होने में जा रहा है तो उसके बाद ही हम बता पाएंगे स्मार्ट फोन के बारे में कि इसके अंदर क्या हमें देखने को मिले पाएगा और क्या नहीं देखने को मिल पाएगा इ करें तो परफॉर्नेस पाइज ये काफी अच्छा होने वाला है न जे अच्छा होने वाला है स्मार्ट फॉन प्राइज जो है वो हमें देखने को मिल सकती है लग ठग 40,000 रूपय के आसपास में 35-40,000 रूपय के आसपास में यह था इस स्मार्टफोन के बारे में मेरे को लगता है कि आपको वीडियो थोड़ा बहुत इंफोर्मेटिक जरूर लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीज़ के बारे में आपके लिए अपडेट लेके आदे रहते हैं तो आप इसके लिए हमारे चनल को सस्क्राइब कीज़ें नीचे देगे रेट बटन को प्रेस करको पास में आने वाले बैल आइकन को भी दबा दीजेगा इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो के मिलते रहेंगे और हमें आपके लिए नए वीडियो लेके आने की हिम्मत मिलते रहेंगे इस वीडियो में इतना ही थन्यवाद